Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे acne के बारे में। Acne के बारे में ये मतलब नहीं है कि मैं आपको acne की हिस्ट्री बताने वाली हूँ कि acne क्यों हो जाता है, हमारी स्किन में क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं जिनकी वजह से acne आता है। ये सारी प्रॉब्लम्स आप ऑलरेडी यूट्यूब पे बहुत बार बहुत सारी वीडियो में देख भी चुके होंगे और बहुत बार अपनी acne का सोल्यूशन निकालने के चक्कर में आप ये सारी चीज़ें पहले से जानते होंगे कि हमारी स्किन पे acne क्यों होता है, पिंपल्स क्यों होते हैं, क्या-क्या रीजंस हैं और किन स्किन टाइप्स को पिंपल्स ज़्यादा बनते हैं। तो देखिए, जनरली हम सब जानते हैं कि ऑयली स्किन में पिंपल्स बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, acne प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती है। और आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी क्रीम के बारे में बताएंगे जिसके लगाने के मतलब आ, मैं अपने एक्सपीरियंस से आपको बोल रही हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको चार पाँच दिन लगेंगे, आपके पिंपल्स ऑलमोस्ट आपको गायब होने दिख जाएंगे। अभी इस क्रीम क्रीम को मैं यूज़ कर रही हूँ पिछले वन मंथ से, तो इसलिए मुझे लगा कि मुझे अपना एक्सपीरियंस आप सबके साथ शेयर करना चाहिए। तो आप अभी मेरे स्किन पे देख सकते हैं, ये देखिए मेरे पहले पिंपल्स होते थे इस तरफ, और इस तरफ मेरे इस चीक पे कुछ ज़्यादा होते थे, अभी उसके कुछ स्पॉट्स रह गए हैं जो कि इस क्रीम से स्पॉट्स भी अब धीरे-धीरे पूरी तरीके से रिमूव हो रहे हैं। और इस चीक पे आप देख सकते हो कि ये पिंपल्स पूरी तरीके से क्लीन हो चुके हैं। और इसके पहले की मेरी स्किन किस टाइप की थी वो आपको अभी स्क्रीन में शो हो रहा होगा कि पहले मेरे को कुछ इस टाइप के पिंपल्स बनते थे। अब मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि ये क्रीम हर एक टाइप के पिंपल्स को मतलब ख़त्म करने की इसके अंदर पावर है, बट अगर आपको कुछ टीनी बम्प्स वाले जो पिंपल्स होते हैं जो ज़्यादातर आपको किसी चीज़ के क्रीम के रिएक्शन से हो जाते हैं, या आपको आपके पिंपल में रेडनेस है या फिर आपके पिंपल में आपको पस बनता है, तो ये उस टाइप के पिंपल्स को बिल्कुल इसके मतलब ख़त्म कर सकती है। अब आप सोच रहे होंगे वो उस क्रीम का नाम क्या है, तो इस क्रीम का नाम है दोस्तों ये है क्लिंडामाइसिन फॉस्फेट जेल और इस मतलब इस क्रीम का टाइटल है erytop. मतलब ये आपको मेडिकल स्टोर पे इजीली मिल जाती है। और इसकी अगर प्राइस की बात करें तो बहुत ज़्यादा नहीं है, ये मेरे को वन ट्वेंटी रुपीज़ की मिली थी। ये इसका छोटा पीस है आप जो देख रहे हैं। और अब हम बात करते हैं कि इसके क्या एडवांटेज है और इसके क्या डिसएडवांटेज है। मतलब हर एक क्रीम के गुण अवगुण तो दोनों होते हैं ना। तो देखिए ये जो क्रीम है इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा लाइट है, ये बहुत ज़्यादा लाइट वेटेड है, मतलब ये जेल फॉर्म में होती है। और आपको इसको मेरी सलाह से आपको इसे नाइट में यूज़ करना चाहिए और ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई कर देती है, इसलिए आप इसको नाइट में यूज़ कीजिए। और अगर आप विंटर सीज़न में इस क्रीम को यूज़ कर रहे हैं तो आप डे में बहुत सारा अपने स्किन पे मॉइस्चराइज़र लगाइए और रात पे अपने अपना फेस अच्छे से क्लीन करके अपना फेस फेस वॉश करके उसके बाद इस जेल को लगा लीजिए। अब आप इसको पूरे मुंह में लगाते हैं या सिर्फ अपने acne एरिया वाली जगह पे लगाते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड है। बट मैं आपको यही सलाह दूंगी कि आपको जहाँ पे acne बनता है, जैसे कि मेरे ये वाले पोर्शन में मैं इसको इसी जगह पे लगाती हूँ, बस मैं अपने पूरे फेस पे इसे नहीं अप्लाई करती हूँ। एंड uh, इसको लगाने की कुछ सावधानियाँ भी मैं आपको बता देना चाहती हूँ। देखिए, इस क्रीम को लगाने के बाद मैं तो यही सजेशन दूंगी कि आप दिन में मत लगाइए। जब आप दिन में नहीं लगाएंगे तो धूप का कोई डर रहेगा ही नहीं। आप इसको रात में लगा के सो जाइए। और रात में लगाने के बावजूद भी ऐसा नहीं है कि आप इसको लगाने के बाद, क्योंकि इस टाइम विंटर सीजन चल रहा है तो लोग क्या करते हैं कि क्रीम लगाने के बाद या फिर वो ब्लोअर के पास बैठ गए हैं या फिर आग वाग सेकने चले जाते हैं। तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि इस क्रीम को लगाने के बाद आप बिल्कुल भी ब्लोअर के पास, किसी भी गर्म चीज़ के पास मत जाइए, वरना ये आपकी स्किन को इरिटेट कर सकता है। एंड सेकंड चीज़, इस क्रीम के अंदर एक और भी बहुत अच्छी खास बात है कि ये आपके स्पॉट्स को भी रिमूव करने की पावर रखता है। मतलब कि मैंने इसको अपने जब इस एरिया पे लगाया था तो पिंपल्स के साथ साथ बहुत ज़्यादा स्पॉट थे। अभी आपको स्पॉट दिख गए, दिख रहे होंगे, पिंपल्स मेरे पूरी तरीके से ख़त्म हो चुके हैं, बट अभी ये स्पॉट रह गए हैं यहाँ पे एक दो, तो वो भी धीरे धीरे जा रहे हैं। अगर आप इस क्रीम को रेगुलर यूज़ करते हो, रेगुलर बेस पे, या फिर आप डेली नाइट में इसको यूज़ करते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा 20 या 25 दिन के बाद आपके स्पॉट्स भी जाने लगते हैं धीरे धीरे। पहले आपके ये पिंपल्स को ठीक करता है और उसके बाद आपके धीरे धीरे स्पॉट्स जो होते हैं पिंपल से बन जाते हैं, वो ज़िद्दी दाग को भी हटाने के लिए ये काम करता है। इसलिए ये क्रीम मेरे इस टाइम पे बहुत ज़्यादा फेवरेट हो चुकी है। इसको मैं भी लगाती हूँ और मेरी बहन भी लगाती है, तो इसलिए मैं आप इस चीज़ के लिए बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाइए कि हमारा स्किन ऑयली है या फिर हमारा ड्राई है या फिर कॉम्बिनेशन स्किन है। ये हर एक स्किन टाइप को सूट करता है, ये मैं अपनी गारंटी से बोल रही हूँ, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यही सलाह दूंगी कि पहले आप एक दो बार इसे लगाइए। अगर आपको लगता है कि वैसे तो ये आपको सूट ही करने वाली है, फिर भी अगर आपको लगता है कि आपको कुछ इरिटेशन या फिर कुछ ईचीनेस हो रहा है तो आप इस क्रीम को मत यूज़ करिएगा, क्योंकि ये जेल बेस है और ये एक फॉस्फेट जेल है, तो हो सकता है किसी किसी को ना सूट करे। जिसकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होगी ये उसी को नहीं सूट करेगा, बाकी हर एक स्किन टाइप को ये सूट करता ही है। क्रीम की सबसे खास बात यह है कि ये आपके पिंपल्स को एकदम जला देता है। मतलब एक होता है ना कि जैसे लगता है कि पिंपल्स बिल्कुल मर गए, एकदम डेड हो जाते हैं वो। अगर आप इसको चार पाँच दिन रेगुलर लगाओगे तो नेक्स्ट डे से आप फील करेंगे, अगर आप अपने फेस पे ऐसे हाथ फेरेंगे तो आपके जो पिंपल्स होते हैं वो ऐसे डेड स्किन की तरह झड़ने लगते हैं। सबसे अच्छी और सबसे खास बात इस क्रीम की यही है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको इसे यूज़ करके दिखाती हूँ कि आपको इसे यूज़ कैसे करना है। अभी मैं आ, मतलब मेरी स्किन पर अभी कोई मेकअप नहीं मैंने अप्लाई किया है, सिर्फ मेरी स्किन बिल्कुल क्लीन है। मैं अभी फेस वॉश करके आ रही हूँ और आपको इसको लगाना किस तरीके से मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये बिल्कुल लाइट वेटेड, आप देख सकते हैं कितना इसका लाइट जो है फॉर्म है। अभी इस क्रीम को आपको लगाना कैसे है, जो भी आपके पिंपल वाले एरिया आप इसको वहाँ पे अप्लाई कर लीजिए इस तरीके से। बस आपको ऐसे इसको लाइटली, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं है, बहुत ज़्यादा रब नहीं करना है, बस ऐसे हल्का सा ऐसे करके आप इसको छोड़ दीजिए, आपकी स्किन में ये एब्जॉर्ब हो जाएगा। क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी जो है वो जेल बेस है, इसलिए आपको इसको बहुत ज़्यादा रगड़ने की ज़रूरत नहीं है।
इस तरीके से आप इसको अपने पिंपल वाले एरियाज़ पे लगा लीजिए। मेरे को जहाँ जहाँ इस टाइम पिंपल है मैं बस वहीं लगाऊंगी। और इस क्रीम की सबसे खास बात यह है कि आपकी स्किन के जो ओपन पोर्स हैं उनको भी ये कम करने का काम करता है। मतलब आपके जो पोर्स ओपन रहते हैं वो भी धीरे धीरे छोटे होने लगते हैं या फिर बंद होने लगते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि अगर आपके स्किन के रोम छिद्रों में बैक्टीरिया जाएगा नहीं तो आपको Acne बनेगी नहीं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपकी स्किन से ये जो गंदगी होती है या एक तरीके से कह लीजिए कि आ, हमारे स्किन में स्किन पोर्स के अंदर जो गंदगियाँ चली जाती हैं उसी की वजह से हमें पिंपल्स बनते हैं। सोचिए जब अगर आपकी स्किन के अंदर गंदगी ही नहीं जाएगी तो आपको पिंपल्स क्यों बनेंगे। इस तरीके से आप इसको लगा करके छोड़ दीजिए और सुबह आप नॉर्मल वाटर से अपना फेस वॉश कर लीजिए या फिर आप फेस वॉश भी लगा सकते हैं। लेकिन हाँ, इसको लगाने के बाद आप अगर विंटर सीज़न में यूज़ कर रहे हैं तो प्लीज़ आप मॉर्निंग में अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लीजिए अपनी स्किन को। और अगर आप इसे समर सीज़न में यूज़ कर रहे हैं तो आप इसको सनस्क्रीन के साथ लगाइए, तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा वर्क करता है। आपकी स्किन से पिंपल्स बहुत जल्दी जाने लगते हैं, बहुत जल्दी रिमूव होंगे। और बस दोस्तों आज की वीडियो यहीं तक थी। जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो।